हलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब आयोग बढ़े आशे होंगे और आपकी गार्डनिंग भी बहुत अच्छे से चल लए होगी आज मैं अपने कमेंट पड़ रही थी अपने ही वीडियो पर जो मैंने वीडियो डाला था लगबग दो हपते पहले अच्छा प्यार मिला आप सबका उस पे उसमें कमेंट आया था कि क्या पॉली थीन में कीचेन वेस्ट बांद के रखने से उसमें कीड़े नहीं पड़ जाएंगे बहुत अच्छा सवाल था मुझे बहुत पसंद आया तो मैंने सोचा चलिए आज मैं आपको डिटेल में समझाती हूँ कि कैसे मैं कीचेन वेस्ट को पॉली थीन में बांद के रख देती हूँ और यहां देखिए मैं गमले आपको दिखाते जा रही हूँ कि सारे ये मेरे जितने भी देख रहे हैं ग्रोब एग और ये बोरी और ये गमले साब कीचेन वेस्ट से भरे हुए हैं मैं अपने कीचेन का एक भी छिलका इधर से उधर नहीं करती हूँ ना तो मैं अपना गार्वेट कहीं बेखती हूँ ना कीचेन वेस्ट तो आज इसी पर बात कर लेते हैं अब वीडियो खतम होते होते आपके सारे डाउट्स किलियर हो जाएंगे तो आज मैं फिर से अपना कीचेन वेश्ट लेक आई थी तो मैंने सोचा चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ कि कैसे आप पॉली थीन में बांद के रख सकते हैं और उसमें एक भी कीडा नहीं पड़ेगा तो सबसे पहले बात आती है कि कीडा क्यूं पड़ते हैं कीडे इसलिए पड़ जाते हैं क्यूंकि नमी होती है और जाहर सी बात है कि जब आप हरी सब्जियों के छिलके भरेंगे तो उसमें तो नमी होगी ही होगी तो Kitchen West में कीडे ना पड़े और ये चीज सप्पे लागू होती है चाहें आप गमले में भरें चाहें मटके में भरें चाहें आप पोलीथीन में भरें तो आपको ध्यान रखना होता है Balance का तो सबसे पहला रूल तो यह होता है किचेन वेस्ट का कि उसमें सूखा और गीला कचरा दोनों मिलाने होते हैं ध्यान रखिएगा इस बात को तो सूखे कचरे के तोर पर आप यूज क्या कर सकते हैं आप यूज कर सकते हैं अगर आपके पास गार्डन है तो गार्डन में नि मिट्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं गोबर खात का इस्तेमाल कर सकते हैं तो यहां पर देखिए मैं अपनी पॉली थिन दिखा रही हूं जिसमें मैंने किचेन वेस्ट बान के रखा था कहीं आपको एक किड़ा नजर नहीं आएगा कारण यही है कि मैंने जब किच्चन वेस्ट भरा था तो ऐसा नहीं था कि चितना भी किच्चन में निकले थे छिलके सारे वही बान के रखे थे नहीं मैंने सूखा और गीला दोनों कच्रा मिलाया था इसमें देखिए आपको नजर आ रही होगी सूखी सूखी घास भी है जो हमारे गमलों में अक्सर हुगाती है तो वो सूखी हुई बिल्कुल घास है वो भी मैंने इसमें डाली थी अपने गमले से लेकर मिटी भी डाली थी इस तरह से फूल भी पड़े है और थोड़ी बहुत गोबर की खाद भी मैंने डाली थी तो जितना मॉस्चर हमारा ग्रीन कच्रा छोड़ेगा ये ब्राउन कच्रा जो होगा सूखा कच्रा वो उसको एबजॉर्ब कर लेगा और इ पिल्कुल हर चीज पर लागू होता है ऐसा नहीं है कि आप किसी बकेट में अगर किचेन वेस्ट बनाने जा रहे हैं तो वहां पर आप सिर्फ गीला कच्रा बढ़ते रहेंगे तो उसमें कीडे नहीं पड़ेंगे उसमें भी कीडे पड़ेंगे तो जब भी आप किचेन कम जरूर मिला दीजिए मिट्टी नहीं है बालू मिला दीजिए गोबर खाद मिल जाए वो मिला दीजिए और अगर कुछ न मिले तो मार्केट में बर्मी कमपोस्ट या गोबर खाद बहुत इजली अबलेबल होती है लाक रख दीजिए जब भी कच्रा निकले बाल्टी में अगर आप डाल ले हैं तो कच्रा डालिए एक दो मूठी उसमें कमपोस्ट डालिए या गोबर खाद डालिए या बालू या मिट्टी कुछ न कुछ जरूर डालिए बैलेंस करके रखेंगे तो कभी भी कीडे नहीं पड़ते हैं और देखिए मैंने पॉली थिन में इस तर माड़ू हो वह मरे नहीं क्योंकि पॉली थिन में आप जानते हैं कि हवा इधर उधर पास नहीं होगी अगर मटका होता या जूट की बोरी होती तो एयर शर्कुलेशन होता रहता पर यह पॉली थिन है तो हमें इसमें छोटे-छोटे छेत बनाने पड़ेंगे तो मैं इसी तरह से और बिल्कुल पीछे रख दूंगी बहुत सारे यहां पर मेर प्लांट रखे वहां थंडग भी रहती है और यहीं पर रखे रहेंगे जब मुझे जरूरत होगी तब मैं इसका इस्तेमाल करूंगी तो कभी-कभी डालते समय यह पूरी तरह डीकंपोस्ट हो जाते ह हैं तो जरूर से इस ट्रिक को इस्तेमाल कीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा